अस्सलामुअलैकुम बच्चों, ज्ञान यज्ञ के इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक कहानी लाया हूँ। कहानी का नाम है सोने का पिंजरा। ठीक है बच्चों, इस कहानी को ध्यान से समझेंगे, बहुत ही आनंद भी आएगा और कुछ सीखने को भी मिलेगा। ठीक है बच्चों, तो हम शुरू करते हैं। एक शहर में एक कपड़े का एक बहुत बड़ा व्यापारी था। आसपास के गांवों के लोग उसकी दुकान पर कपड़ा खरीदने आते थे। सेठ कभी-कभी अपने ग्राहकों को उधार कपड़ा भी देता था, इसलिए आसपास के गांवों में सेठ को उगाही करने जाना पड़ता था। बच्चों ध्यान से समझेंगे कि एक व्यापारी था, कहाँ? एक शहर में, और वह कपड़े का व्यापारी था। उसके दुकान पर कपड़ा खरीदने बहुत सारे गांव के लोग आया जाया करते थे। सेठ कभी कभार ग्राहकों को क्या उधार भी दे दिया करता था। इसलिए सेठ जो था वह गांव में जा करके कपड़े जो ग्राहक लेके जाया करते थे तो उससे वह उगाही, उगाही का अर्थ होता है पैसे वसूली करना। जो ग्राहक उधार लेकर के जाते थे तो वह क्या करता था, सेठ उसे पैसे जा कर के लाता था। ठीक है बच्चों, उसी कहते हैं उगाही, मतलब पैसे वसूली करना। आगे ध्यान से समझेंगे। एक बार सेठ गांव में उगाही करने गया था। वहां से लौटते समय एक पेड़ के नीचे वह आराम करने बैठ गया और थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई। जब वह नींद से जागा तो उसने अपने आसपास तोतों का समूह देखा। हरे रंग, लाल चोंच और गले पर काली पट्टी वाले तोतों को देखकर सेठ ने सोचा, कितने सुंदर हैं ये तोते। एक तो तोता को साथ ले जाऊं तो परिवार के लोग बहुत खुश होंगे। ठीक है बच्चों, अब ध्यान से समझेंगे। सेठ जो था एक बार उगाही करने गांव गया, मतलब पैसा वसूली करने के लिए, और जब गांव से पैसा वसूली करके लौट रहा था तो उसने एक लौटते समय वह एक पेड़ के नीचे आराम करने के लिए बैठ गया और जब वो तो थका हुआ ही था, थोड़ी ही देर में उसे नींद आ गई और वह सो गया। जब वह नींद से जागा तो उसने अपने आसपास बहुत सारे तोतों का झुंड देखा। तोतों का झुंड में तो देखेंगे तो बहुत सारे तोते तो खूबसूरत लगते ही हैं, हरे उसके चोंच भी थे एकदम लाल लाल। यह देखकर सेठ को बहुत उसने सोचा, जब बहुत सारे तोतों का झुंड को देखा तो सेठ ने सोचा क्यों ना हम एक दो तोतों को साथ ले जाएँ तो घर के लोग बहुत खुश होंगे। ठीक है बच्चों, आगे समझिएगा ध्यान से। यह सोचकर सेठ ने अपना गमछा तोतों के झुंड पर फेंका और एक तोता पकड़ लिया। इस तोते को सेठ अपने घर ले गया। यह सोचकर जब उतना टाइम समय तक सेठ जो था सोच रहा था कि हम एक दो तोते को पकड़ लेंगे तो घर वाले बहुत खुश होंगे, और यही सोचकर वह क्या किया, अपने गमछा को झुंड के ऊपर यानी तोते का जो झुंड था उसके ऊपर फेंका। उसके गमछे में एक तोता पकड़ा गया और वह उस तोते को पकड़कर अपने घर ले आया। उसके बाद सेठ ने घर पहुंचकर तोतों तोते के लिए सोने का पिंजरा बनवाया। उसमें तोते के लिए बैठक और एक झूला रखवाया। पानी पीने के लिए कटोरी और खाने के लिए एक छोटी सी तश्तरी भी रखवाई। वाह, सेठ ने तो बहुत अच्छी अच्छी कामें की है। इस तोते को पकड़ करके उसे पिंजरे में बंद कर दिया और फिर सोने का पिंजरा बनाया। सोने के पिंजरा बनाने के बाद उसमें एक झूला भी लगाया, तश्तरी भी डाली, कटोरी पानी पीने के लिए, खाने के लिए तश्तरी भी लगाई छोटी सी। इतने सारे उसने सामान उसके लिए बंदोबस्त कर दिया। अब तोता सोने के पिंजरे में रहने लगा। उसे अमरूद, मिर्च आदि मनपसंद वस्तुएँ खाने को दी जाने लगी। तोते को एक से एक सामान बढ़िया से बढ़िया, जैसे कि अमरूद हो गया, मिर्च हो गया, ये इसके जो मनपसंद थे वह सारे परिवार उसको यानी सेठ जी देने लगे। घर के बच्चे तथा सेठ तोते से बातें भी करते, यानी घर के जो लोग थे, सेठ भी बच्चे भी, सब घर के जितने भी थे सदस्य तोते से बात करने लगे।
तोता थोड़ा थोड़ा बोलना भी सीख गया। तोते के साथ बातें करने में सबको बहुत आनंद आने लगा। यानी तोता भी जो था, वह भी बोलने लगा। ठीक है ना? अब उसके बोलने से सारे लोग घर के खुश हो जाते थे। ठीक है बच्चों? आगे दूसरी बार जब सेठ उगाही करने निकला तो उसने तोते से कहा, तोते राम, मैं उगाही करने जा रहा हूँ। लौटते समय मैं तेरे माता पिता व सगे संबंधियों से मिलूँगा। तुझे उनके लिए कोई संदेश भेजना हो तो बता। एक बार सेठ ने गया तो तोते को पकड़ के लाया। जब दूसरी बार पैसा वसूली करने के लिए सेठ गाँव जाने लगा तो तोते से उसने उसकी इच्छा पूछी। ठीक है ना बच्चों, कि क्या तुम्हारा भी कोई संदेश यानी सूचना है? मैं गाँव जा रहा हूँ, तुम्हारे रिश्तेदारों को, संबंधियों को वो मैं सूचना दे दूँगा। अगर तुम्हें कुछ देना हो तो मैं, मुझे बोल दो, मैं वहाँ तक पहुँचा दूँगा। ठीक है बच्चों, अब आगे समझिए। तोते ने कहा, सेठ जी, उन सबसे कहना तोता भूखा नहीं है, तोता प्यासा नहीं है, तो तोता सोने के पिंजरे के अंदर आनंद से रह रहा है। सेठ जी ने जब तोते से उसकी इच्छा पूछी कि तुम्हें भी कोई सूचना देना है यानी संदेश देना है, भिजवाना है, तो मैं भिज जा कर के संदेश दे दूँगा। तो तोते ने भी कह दिया कि हाँ ज़रूर, मेरे पास भी एक संदेश है जो मेरे सखी संबंधियों को पहुँचा देना। तो सेठ ने भी कहा कि ठीक है बताओ। तो तोते कहता है, तोता भी कहता है कि सबसे कहना तोता भूखा नहीं है, तोता प्यासा भी नहीं है और तोता सोने के पिंजरे के अंदर आनंद से यानी खुशी से रहता है। यही उसके लिए यह संदेश था। अब सेठ उगाही, सेठ चला गया वहाँ से और वापस उगाही करके यानी पैसा वसूली करके जब वह वापस आ रहा था तब सेठ उसी पेड़ के नीचे आराम करने के लिए रुका। तभी तोतों का एक समूह उस पेड़, उस पर टूट पड़ा। जब सेठ पैसा वसूली करके लौट रहा था तो वही पेड़ के नीचे वह क्या किया, आराम करने के लिए रुका और वह रुकने जैसे ही रुका उस पर बहुत सारे तोते झपट पड़े, टूट पड़े, नोचने लगे, काटने लगे। तभी वे उसे चोंच से मारने लगे। उनमें से एक तोते ने सेठ से पूछा, सेठ जी, हमारा तोता क्या कर रहा है? तभी उस सारे झुंड में से एक तोता ने सेठ से पूछा कि हमारा तोता क्या कर रहा है? सेठ ने उन्हें शांत करते हुए कहा, तोता भूखा नहीं है, तोता प्यासा नहीं है, तोता सोने के पिंजरे के अंदर आनंद कर रहा है। सेठ जी ने तोते को जवाब दिया कि तोता भूखा नहीं है, तोता प्यासा नहीं है, तोता सोने के पिंजरे के अंदर खुशी से रह रहा है। जैसा तोते ने संदेश दिया, सेठ जी ने वैसे ही उसे कह दिया। यह सुनकर आगे देखिए क्या होता है बच्चों, ध्यान से समझेंगे। यह सुनकर सभी तोते बिना कुछ बोले जमीन पर मुर्दों की तरह लुढ़क गए। ये क्या हुआ? थोड़ा सा ये न्यूज़ सुना कि खुशी से के मारे बेचारे लोगों की हक्की बक्की बंद हो गई और जमीन पर लुढ़क गए, मर गए। सेठ उनके पास गया, उसने तोतों को हिला डुला कर देखा, पर ऐसा लगा जैसे सारे तोते आघात से मर गए हों। जब सेठ उन तोतों के पास जाकर देखा, उसे हिलाया डुलाया, पर वह नहीं, जैसे एक प्रतिक्रिया होती है कि हाँ ये जिंदा है या मर गया है, उसे ऐसा आभास ही नहीं हुआ, उसे एहसास नहीं हुआ। और सेठ ने सोचा कि ये शायद ये बेचारा आघात यानी सदमे में आकर मर गया है। ठीक है बच्चों, आगे समझेंगे। सेठ जी घर पर गए, सॉरी सेठ जी घर पर आए। सेठ को देखते ही तोते ने अपने माता पिता एवं सगे संबंधियों के समाचार पूछे। सेठ ने कहा, तेरे माता पिता और सगे संबंधियों को जब मैंने तेरा संदेश सुनाया तो सभी लुढ़क गए, क्या उन्हें आघात लगा होगा? सेठ जी जब वापस घर आए तो तोते ने अपने माता पिता एवं सगे संबंधियों के बारे में पूछा। तो सेठ ने कहा उसे कि क्या कहें, तेरे माता पिता और सगे संबंधियों को जब मैंने तेरा संदेश यानी सूचना सुनाया तो सभी लुढ़क गए। पता नहीं उसे कितना आघात सदमा पहुंचा होगा, सदमा लगा होगा, समझ में नहीं आया उसे, वह हैरान रह गया। और आगे, पिंजरे के तोते ने कोई जवाब नहीं दिया। सेठ की बात सुनकर वह समय भी पिंजरे में झूले से नीचे गिर पड़ा। सेठ ने यह देखा तो उसे बहुत आश्चर्य हुआ। उसने पिंजरे का दरवाज़ा खोला और तोते को हिला डुला कर देखा। सेठ जी को लगा वह तोता भी आघात से मर गया। सेठ जी ने तोते को पिंजरे से बाहर निकालकर थोड़ी दूरी पर रख दिया। मौका देखकर तोता पंख फड़फड़ाता हुआ उड़ गया। समझे बच्चों? आपको तो समझ में आ ही गया होगा कि यहाँ पर क्या हुआ होगा। फिर भी मैं आपको समझा दूँ कि तोते को जब उन्होंने उसके परिवार वालों की सूचना यानी संदेश सुनाई तो तोता भी सुनकर वह समय भी क्या किया, यानी खुद भी पिंजरे में झूले से नीचे गिर पड़ा। सेठ ने यह देखा तो उसे भी हैरान हुई लगा, हैरान हो गया, वह भी हैरान हो गया कि ये मैंने इसे क्या कर दिया यहाँ आकर के। वहाँ कहा तो उसके पूरे तोते लुढ़क कर मर गए, यहाँ मैंने कहा तो ये तोता भी लुढ़क कर मर गया। या उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये मैंने क्या कर दिया। और उसने अंत में क्या किया कि पिंजरे का दरवाज़ा खोला और तोते को हिला डुला कर देखा। बेचारा तोता कुछ भी नहीं, सक्का बक्का ऐसे ही मरा पड़ा रहा। सेठ जी को लगा कि वह तोता भी आघात होकर मर गया और सेठ जी ने तोते को पिंजरे से बाहर निकालकर थोड़ी दूरी पर रख दिया। तोता भी देखा मौका कि अब लगता है कि सेठ जी कुछ दूरी पर चले गए हैं। वह भी उठा, पंख फड़फड़ाया और उड़ गया। आगे कहानी समझिए। जाते जाते उसने कहा, सेठ जी मैं आपका आभारी हूँ, मुझे अपने माता पिता का संदेश मिल गया है, मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ। आपका पिंजरा सोने का था, लेकिन वह पिंजरा था, मेरे लिए वह जेल थी। तोता उड़ता हुआ जंगल में अपने माता पिता और सगे संबंधियों के पास पहुँच गया। उसे लौट कर आया हुआ देख सब खुश हो गए। अब मुक्त वातावरण में तोता सबके साथ आनंद से रहने लगा। बच्चों समझेंगे कि उस तो, तोता जो था जाते जाते उड़ तो गया, लेकिन वह जाते जाते सेठ से कह रहा था कि मैं आपका आभारी हूँ कि आपने मुझे अपने माता पिता का संदेश मिल गया। कहा कि आपने जो मुझे कहा वो मेरे माता पिता मेरे लिए संदेश यही दिए थे कि मैं तो मरने का नाटक कर रहा हूँ, तू भी मरने का नाटक कर ले। उन्होंने यही संदेश मेरे लिए भेजा था और मैं पिंजरे में मरने का नाटक किया, जिसे तुझे लगा कि मैं मर गया और पिंजरे से बाहर रख दिया। मुझे मौका मिला और फड़फड़ा कर उड़ गया। यही मेरे लिए मेरे माता पिता संबंधियों ने संदेश दिया था, इसीलिए मैं आपका आभारी हूँ। और तोता वहाँ से उड़कर जंगल चला गया और अपने माता पिता से मिला, संबंधियों से मिला और वह आज़ाद वातावरण, पर्यावरण में खुशी से रहने लगा। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको ये कहानी बहुत ही पसंद आई होगी। ठीक है, आप लोग इसे बढ़िया से समझ लेंगे। धन्यवाद, शुक्रिया।